hello friends welcome to my youtube channel और आज मैं आपको बताने जा रहे हूँ कि हम checkboxes का use hdml में किस तरह से करते हैं तो आएए देखते हैं यह हमारा hdml है head है title है हमारे web page का head को close किया हमने body को start किया form को start किया इसके बाद हम क्या करें है हम bold tag लगाते हैं और मैं लगा रहें select 1 किसी भी form में आप देख लीजे option होते है कि आप male है female है तो दोनों में से एक click करना होता है तो आप क्या कर सकते हैं यहाँ पर कीजे input type equals to checkbox ठीक है इसके बाद इस tag को close कर दीजे अब save आप इसको चाहें तो यहाँ पर paste कर सकते हैं यहाँ पर आप female डाल दीजे of course female okay तो इसके बाद आप क्या कर रहे हैं आप close करेंगे form tag को यहाँ पर कर लीजे इसके बाद आप body को close कर दीजे इसके बाद आप stml को close कर दीजे अब file पर जाकर save कीजे और जहाँ पर भी आप save करना चाहते हैं और file के name के साथ dot html extension लगाना ना भूले ठीक है? save कीजे अब इसके बाद आप यह पर यह देखे यह बन गए इसे क्लिक कीजे यह देखे यह बन गए अब आप इसमें से एक पर टिक कर सकते हैं ठीक है जो भी देना चाहे लेकिन यह देखे यह जो है equals to equals मतलब एक ही line में है अब आप इसको जो है दो लाइनों में लाना चाहते तो आप क्यों करेंगे यहाँ पर जाकर ber tag लगा दीजे यानि break tag ठीक है यहाँ पर type कीजे ber और यहाँ पर ber tag लगा दीजे okay friends इस तरह से यह अब जो है आपको उपर नीचे मिल जाएगा यह देखे तो friends आपको मेरा वीडियो कैसा लगा अपने comments के जरीए मुझे बताएं and thank you for watching और please मेरे चैनल को subscribe करें for my new updates thank you thank you very much for watching